एलो फ्रेंड्स में नामे विकास शर्मा और स्वागत आपका अपने चैनल जिसका नाम है One for All तो फ्रेंड्स मैंने आपको पहले की एक वीडियो में बताया था कि अगर आप Infinix Note 12 Pro 5G Phone इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर आप अपनी मेमोरी को यानि की जो रहा है में उसे किस तर से एक्स्टेंड कर सकते हैं आज दोस्तो मैं आपको Infinix Note 12 Pro 5G में एक और फीचर के बारे में बताने जा रहा हूं कि अगर आप Infinix Note 12 Pro 5G Phone इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर आप किस तरह के से अपने फॉन की वरांटी इंफोर्मेशन चेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिना कोई टाइम गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए तो फिरन आपको सबसे पहले क्या करना है आपको सबसे पहले सेटिंग्स में चले जाना है और settings में जाने के पाद मैंने आपको बताया था कि अगर आपको memory fusion यानि कि आपको अपने राम extend करनी है तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक special function का option मिलता है इसमें जाकर करके आप यहाँ पर memfusion पर क्लिक करके अपनी जो रहा है में उसे extend कर सकते हैं अभी आपको यहाँ पर अपनी warranty information चेक करनी है तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो टॉप पर सबसे पहला option दिखाए देगा वो है आपकी infinix ID का उसे आपको यहाँ से open up करना है तो चलिए इस पर क्लिक करते है जैसे आप इस पर क्लिक करें दोस्तों तो आपको यहाँ पर काफ जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यह देखिए कुछ time के लिए load होगा और आपको यहाँ पर आपकी warranty information मिल जाएगी जैसे कि आपकी warranty expiration date कब की है आपका model कौन सा है और इसके आपका IMEI number क्या है तो यहाँ से आप अपनी warranty को लेकरके up to date रह सकते हैं दोस्तों तो दोस्त subscribe करिए और अगर आपका कोई doubt और question है तो please comment box में comment करके जरूर बताइए इसके लावा अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपका किसी फ्रेंड से लड़ इसके लिए beneficial होगा तो प्लीज उनके साथ share करिए thank you so much